गुड मॉर्निंग। अभी सुबह के साढ़े नौ बज रहे हैं और आज संडे है, क्योंकि साल का आखिरी दिन है और बच्चे घर पर हैं, उनकी छुट्टी है। आज बच्चों के लिए मैंने बनाया है बहुत ही टेस्टी और हेल्दी सा नाश्ता। दूध में ब्रेड को डिप किया और चटपटा टेस्टी सा नाश्ता बना दिया। आप सोच रहे होंगे दूध में ब्रेड डालने के बाद चटपटा नाश्ता कैसे बन सकता है। चलिए तो रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ, पसंद आए ना तो एक लाइक कर दीजिएगा। और यहाँ पर मैंने ना खूब ढेर सारी वेजिटेबल डाली हुई हैं, ढेर सारा पालक, गाजर, हरी धनिया, प्याज, टमाटर और भी जो सब्जियाँ आपको पसंद हो आप सब डाल सकते हो इसमें, और बच्चे इसको चट करके खाएंगे, थोड़ा सा भी नहीं बचेगा। तो यहाँ पर जब हमने ब्रेड में दूध को डाल के रखा ना तो वो हो गया है हल्का सा सॉफ्ट। अब हम उसमें सारी वेजिटेबल यहाँ पर डाल देंगे। तो आपने देखा मैंने डाल दी है पालक, गाजर, प्याज, खूब ढेर सारा हरा धनिया। यहाँ पर ना आप और भी चीज़ें ऐड कर सकते हैं, जैसे कि आपको अगर पत्ता गोभी डालना हो, फूल गोभी डालना हो, शिमला मिर्च डालनी हो, जो भी आपको पसंद हो आप सब डाल सकते हैं। और ये मेरी फेवरेट मटर आ गई यहाँ पर। मुझे मटर सर्दियों में बहुत अच्छी लगती है, ज़्यादातर नमकीन रेसिपी में मैं डालती हूँ। अब यहाँ पर मैंने एक रफली चॉप करके लिया था टमाटर। मसालों की बारी आएगी। बेसिक से मसाले हैं, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, मिर्ची पाउडर यहाँ पर डाल रही हूँ मैं आधा चम्मच अमचूर पाउडर। इससे क्या होगा, एक चटपटा सा टेस्ट आएगा। और ये गया soya sauce, एक छोटी चम्मच मैंने यहाँ पर soya sauce डाला है और ये डाला है origano. तो अभी तक थोड़ा-थोड़ा आपको समझ में आ रहा होगा। तो चलिए जिस जिसको समझ में आ रहा है कमेंट करके फटाफट से बताइए कि ये क्या बन रहा है। तो अब मैंने ली एक बड़ी सी परात और उसमें हम इन सभी चीज़ों को ट्रांसफ़र कर देंगे, क्योंकि बाउल बहुत छोटा है और इसमें मेन जो सामग्री है वो हमें मिलानी है। तो पहले इन सभी चीज़ों को करेंगे मिक्स और जो मेन सामग्री है उसको यहाँ पर ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर ढेर सारी सब्जियाँ ली हैं और सब्जियों के साथ यहाँ पर क्या जाएगा, गेहूं का आटा, wheat flour. गेहूं के आटे और ब्रेड, पालक, सब्जियों की जो रेसिपी आज बनकर तैयार होगी वो बहुत ही टेस्टी यम्मी बनकर तैयार होती है। मैं इसको जब भी बनाती हूँ बच्चों के लंच बॉक्स के लिए ज़्यादातर इसको बनाती हूँ।
तो आज बड़ी वाली बेटी ने बोला कि मम्मा आप वही बना दो जो आप लंच बॉक्स में बनाते हो, वो नाश्ता भी हो जाएगा और हम लोगों के लिए थोड़ा सा हैवी भी हो जाएगा। और मैं भी खुशी खुशी बना देती हूँ क्योंकि इसमें पड़ती हैं ढेर सारी सब्जियाँ और गेहूँ का आटा। तो यहाँ पर तो चलिए यहाँ पर इसको दे देते हैं लास्ट रूप। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, ये जो हमने डो बनाकर तैयार किया है इसके थोड़े से बड़े-बड़े साइज के हमें यहाँ पर पीसेस कट कर लेने हैं और आप इसको अपने हाथ से इस तरह से फैलाते जाइए। तो ये देखिए मैंने इसको चौकोर आकार में फैला लिया है। इसको बहुत ज़्यादा मोटा नहीं करना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम ले रहे हैं यहाँ पर चीज़ की स्लाइस। चीज़ बच्चों को बहुत पसंद होता है, तो थोड़ा सा मतलब इतना सारा कुछ हेल्दी मिला रहे हैं हम, तो थोड़ा सा बच्चों के मन का भी कर देते हैं। तो इस तरह से मैंने चीज़ की स्लाइस को रख दिया है और चीज़ की स्लाइस हल्के हाथों से इस तरह से दबा दीजिए और बराबर का दूसरा पीस उसी तरह का तैयार कर लीजिए। ये देखिए, अगर हाथों में चिपके तो आप यहाँ पर थोड़ा सा सूखा आटा लगा सकते हो या फिर आप थोड़ा सा हाथों में तेल लगा सकते हो, ठीक है। तो ये देखिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा सूखा आटा इस तरह से डस्ट कर रही हूँ ताकि मुझे इसमें ना हल्का सा बेलन लगाना है। बेलन इसलिए लगाना है क्योंकि अगर ये मोटा होगा तो हल्का सा पतला हो जाएगा और जब हम इसको फ्राई करेंगे ना तो ये एकदम एक साथ सिक कर तैयार होगा। तो आप ना इसको गोल आकार में भी बना सकते हो, जैसे हम पिज़्ज़ा बनाते हैं ना उस तरह से भी आप इसमें कट लगा कर बना सकते हैं और आप इसको इस तरह से लंबे आकार में भी कट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर ना इसको ट्राई एंगल में कट कर रही हूँ। ये देखिए, तो यहाँ से बराबर कर देंगे और इस तरह से इसके हम सैंडविच जैसे पीसेस कट कर लेंगे। तो मैं इस नाश्ते को कई तरीके से बनाती हूँ और जब इसके बीच का चीज़ मेल्ट हो जाता है ना तो बच्चों को बहुत अच्छा लगता है। मेरे मन का भी हो जाता है, मैं उन्हें कुछ हेल्दी खिला देती हूँ और बच्चों के मन का भी हो जाता है क्योंकि इसमें चीज़ पड़ा होता है। बच्चों को चीज़ वगैरह बहुत अच्छी लगती है। तो ये देखिए एक तैयार हो गया है और उसमें कितने ढेर सारे निकल आए हैं पीसेस। तो यहाँ पर मैं दूसरा भी बना लेती हूँ और इतना जितना मैंने डो तैयार किया था ना तो उसमें खूब सारे बन जाते हैं। तीन से चार लोग आप आराम से इसको भरपेट खा सकते हो। और यहाँ पर इसको मैं सैलो फ्राई कर रही हूँ, आप चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं।
और इस तरह से तेल गरम हो गया है तो बस इसको रख देंगे। कोई फटने फैलने का झंझट नहीं होता है कि ये फैल जाएगा या ख़राब हो जाएगा, कुछ नहीं होगा। बस आप इनको पीसेस को इस तरह से रखिए और जब ये एक तरफ से सिक जाएँ थोड़े से तो बस उलट पलट कर इनको सेकना है। एक ही तरफ से मत डाले रहिएगा, वरना ये मतलब एक तरफ तो सिक जाएंगे फिर दूसरी साइड कच्चे रह जाएंगे। तो आंच को मीडियम रखिए और बढ़िया सा उलट पलट कर इनको सेक लीजिए। ये देखिए कितने बढ़िया गोल्डन ब्राउन सिक कर तैयार हो गए हैं। खूब ढेर सारी सब्जियों के साथ ये नाश्ता बनकर तैयार हो गया है गेहूं के आटे का। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो ट्राई कीजिएगा। और मैंने ये बनाया है थर्टी फर्स्ट को सुबह, तो चलिए न्यू ईयर पे मैं अपने बच्चों के लिए क्या बनाऊंगी वो सब आपके साथ शेयर करूंगी रेसिपी में। तो ये जो बाकी के पीसेस बचे हैं ना उनको भी फ्राई कर लेते हैं। और होता क्या है, जब इस तरह का कुछ गरम-गरम नाश्ता बनता है ना तो अभी सर्दियाँ बहुत ज़्यादा हो रही हैं तो सभी गर्मा-गर्म ही खाते हैं। तो मैंने यहाँ पर सॉस दिया बच्चों के लिए और हस्बैंड के लिए। यहाँ पर मैंने चाय बना दी है अदरक वाली। तो आपको जिसके साथ भी इसे एंजॉय करना है आप कर सकते हैं। और ये क्रंची करारा टेस्टी सा चीजी चीजी सा नाश्ता यहाँ पर तैयार है। ये देखिए, तो एंजॉय कीजिए टेस्टी से नाश्ते को। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए।